Assalamu Alaikum Dosto, मैं हूं शाहरुख और आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Miui 9 के नए अपडेट 8.4.19 में क्या नया आया है। दोस्तों 8.4.19 का मतलब 19 अप्रैल 2018, लेकिन ये अपडेट आई है 20 अप्रैल को, क्योंकि ये बीटा अपडेट है, वीकली अपडेट है, डेवलपर अपडेट है और ये अपडेट सिर्फ और सिर्फ फ्राइडे को आती है। तो चलिए चल करके देख लेते हैं सिस्टम अपडेट के व्हाट्स न्यू में कि हमें क्या कुछ नया मिल जाता है। दोस्तों मैं आपको बता दूँ यहाँ पे सबसे पहले कि Redmi 3S, Mi 3 और Mi 4 के लिए यह अपडेट सस्पेंड कर दी गई है, इसलिए अब आप लोगों को यह अपडेट अगले हफ्ते मिलेगी। सस्पेंड होने का कारण था क्योंकि आपका फ़ोन बार बार रैंडमली रीस्टार्ट हो जा रहा था। एक और बात बता दूं दोस्तों कि यहाँ पे व्हाट्स न्यू में बहुत ही कम चीज़ें लिखी हुई हैं, तो मेरा आदत है मैं एक्स्ट्रा चीज़ें ढूंढ करके बताता हूँ, इसलिए आप यह वीडियो को पूरा देखना ना भूलिए। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले चीज़ लिखी हुई है वेब ऐप्स के बारे में, added a confirmation dialog for deleting quick apps from home screen. यह क्या है, तो अगर आप इस्तेमाल करते हैं वेब ऐप्स का और दोस्तों अगर आपको उसे डिलीट करना है तो पहले बस आपको उठा करके ऐसे डिलीट करना पड़ता था और पूछता नहीं था कि क्या आप अनइंस्टॉल करना चाहते हैं। अब दोस्तों आप जब भी डिलीट करेंगे तो वेब ऐप्स के बारे में पूछेगा कि क्या आप उसे रिमूव करना चाहते हैं, अनइंस्टॉल करना चाहते हैं। हालांकि दोस्तों नॉर्मल ऐप्स के लिए पूछता था, लेकिन वेब ऐप्स और क्विक ऐप्स के लिए नहीं पूछता था, तो अब इसे फिक्स कर दिया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मिलता है fix the issue of yellow page force close. यह क्या है, तो कभी-कभी जो येलो पेज है वो फोर्स क्लोज हो जाता था। येलो पेज क्या होता है, तो दोस्तों जैसा कि आपको कोई मैसेज आता है और वह मैसेज आया होगा जियो की तरफ से या फिर एयरटेल की तरफ से, तो उन्हीं सब कॉन्टैक्ट को कहते हैं येलो पेजेस। तो उनके जब भी कॉन्टैक्ट से आते थे मैसेजेस तो कभी-कभी ऐसा होता था दोस्तों कि फोर्स क्लोज हो जाता था, तो उसे फिक्स कर दिया गया है। उसके बाद यहाँ मिलता है fix the issue of process com dot android dot system U I has stopped. तो ऐसा प्रॉब्लम था दोस्तों कि चलते चलते ऑटोमेटिकली एंड्रॉयड में आ जाता था कि हमारा एंड्रॉयड का प्रोसेस जो है स्टॉप हो गया है, और उसके बाद दोस्तों हमें पूरा का पूरा फ़ोन या तो रिस्टार्ट करना पड़ता था या फिर वेट करना पड़ता था कि कैसे जो तो हमारा जो फ़ोन है वो नॉर्मली काम करे। तो ये जो है फिक्स कर दिया गया है, अब ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे व्हाट्स न्यू में बस इतनी ही चीज़ें लिखी हुई हैं, तो मैं नोट्स में कुछ चीज़ें लिख करके रखा हुआ हूँ जो कि मैं जानता हूँ कि इस अपडेट में आई है। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा दोस्तों कि इस अपडेट में स्प्लिट स्क्रीन Redmi 3S में, Redmi 4 में, Redmi 4A में, Redmi 5 वगैरह में, उन सब में दोस्तों आपको स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन मिल जाएगा इस अपडेट में। आप लोग पूछ रहे थे कि कब आएगा मेरे Redmi 3S में, मेरे Redmi 4 में, तो इसी अपडेट में आ जाएगा। हालांकि दोस्तों Redmi 3S का अपडेट तो सस्पेंड हो गया है, तो अगले फ्राइडे को दोस्तों आपको स्प्लिट स्क्रीन मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्या आया है, तो many new wallpapers and lock screen wallpaper. जी हाँ दोस्तों, अगर आप जाएंगे सेटिंग्स में, उसके बाद अगर आप जाएंगे वॉलपेपर में, तो आप देखेंगे यहाँ पे कि वॉलपेपर के कैटेगरीज तो वही हैं, लेकिन प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशंस में, प्री इंस्टॉल्ड वॉलपेपर्स में बहुत सारे नए नए वॉलपेपर आए हैं जो कि काफ़ी खूबसूरत लगते हैं देखने में और काफ़ी ज़बरदस्त लगते हैं देखने में। ये जैसे दोस्तों आपको नोट 5 का वॉलपेपर है, उसी तरह से दोस्तों आपको बहुत सारे नए नए वॉलपेपर आए हैं हर एक कैटेगरी में, तो आपको एक एक कैटेगरी का वॉलपेपर काफ़ी अच्छा लगेगा। हालांकि दोस्तों ये क्या है ये मुझे पता नहीं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा लॉक स्क्रीन वॉलपेपर भी चेंज हो गया है, तो कुछ इस तरह का डिफॉल्ट लॉक स्क्रीन वॉलपेपर हो गया है, तो ये काफ़ी खूबसूरत लगता है देखने में।
तो यही सब कुछ चीज़ें थी दोस्तों जो कि आई हैं। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट हमें क्या मिल जाता है, new network settings reset option. जी हाँ दोस्तों, अगर आप जाएंगे सेटिंग्स में, उसके बाद अगर आप जाएंगे एडिशनल सेटिंग्स में, उसके बाद अगर आप जाएंगे बैकअप एंड रीसेट में, तो पहले आपको सिर्फ इसमें ऑप्शन मिलता था कि आप अपने फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट कर पाएँ। अब आपको दोस्तों एक नया ऑप्शन मिलता है कि अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ आप अपने नेटवर्क के सेटिंग को रीसेट करें तो वो भी आप कर सकते हैं। तो आपको बस यहाँ पे टैप करना है नेटवर्क सेटिंग रीसेट, और उसके बाद आपको रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। और उसके बाद दोस्तों आपका जितना भी नेटवर्क का सेटिंग है, चाहे वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ या फिर दोस्तों आपके सिम का नेटवर्क का एक्सेस पॉइंट वगैरह, वो सब कुछ रीसेट हो जाएगा। तो अगर आप कभी भी दोस्तों कुछ गलत कर देते हैं सेटिंग, तो आप यहाँ पे आकर के रीसेट कर सकते हैं, ये काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ रिमूव की गई है, क्लाउड म्यूजिक बैकअप को। यह क्या है, तो अगर आप जाएंगे सेटिंग्स में, उसके बाद Mi अकाउंट में, उसके बाद दोस्तों आप Mi क्लाउड में जाएंगे, तो पहले यहाँ पे हमें म्यूज़िक का बैकअप का ऑप्शन मिलता था, जिसमें हमारे म्यूज़िक प्लेलिस्ट को बैकअप हम लोग कर सकते थे, तो उसे रिमूव कर दिया गया है। उसके बाद दोस्तों हमें क्या मिलती है यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो न्यू सिंक ऑप्शन। यह क्या है, तो अगर आप जाएंगे सेटिंग्स में, उसके बाद दोस्तों अगर आप जाएंगे सिंक में, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि अब आपको दो नए सिंक ऑप्शन मिल जाते हैं। पहले तो सिर्फ ये वाईफाई ओनली मिलता था, अब मिलता है auto sync personal data, auto sync work data. यह क्या है, तो मान लीजिए दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपका ड्यूल ऐप सिंक ना हो तो आप ऑटो सिंक वर्क डेटा को ऑफ कर सकते हैं, या फिर दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपका पर्सनल ऐप सिंक ना हो तो आप ऑटो सिंक पर्सनल डेटा को ऑफ कर सकते हैं। आप दोस्तों मुझे तो कन्फर्मली पता नहीं कि आखिर ये है क्या, लेकिन दोस्तों यहाँ से आपको सिंकिंग सिंसिंग जो है वो ऑफ हो जाएगी। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे व्हाट्सएप लगाया हूँ, हालांकि मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यहाँ पे कुछ गलत लिखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे भी पर्सनल लिखा हुआ है और फिर मेरा ड्यूल ऐप्स में भी पर्सनल लिखा हुआ है, तो यहाँ पे वर्क होना चाहिए था या फिर यहाँ पे वर्क होना चाहिए था। तो इससे यह होगा दोस्तों कि आप ड्यूल ऐप्स के सिंक को ऑफ कर सकते हैं और मेन ऐप्स के सिंक को ऑन रख सकते हैं, या फिर दोस्तों मेन ऐप्स के सिंक को ऑफ कर सकते हैं और ड्यूल ऐप्स के सिंक को ऑन रख सकते हैं। इन दोनों में आप चूज कर लीजिए किसका सिंसिंग आपको ऑन रखना है, किसका सिंसिंग आपको ऑफ रखना है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्या मिलता है, swipe up to open browser और पी के है। सही में दोस्तों ये लोग पी के हैं, क्योंकि दोस्तों पहले इतनी अच्छी ऑप्शन दी गई थी कि अगर हम लोग ऊपर की ओर स्वाइप अप करते थे तो यहाँ पे गूगल का हमारा सर्च बार खुल जाता था, लेकिन दोस्तों अब अगर हम लोग होम स्क्रीन पे स्वाइप अप करेंगे तो ये ब्राउजर खुल जाता है। और ये इतना स्लो इन्होंने कर दिया है ब्राउजर को कि मैं क्या बताऊँ। ये देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे ब्राउजर का सर्च खुल जाता है, पूरा का पूरा पी के है दोस्तों ये लोग। ऐसा इन्होंने क्यों किया मुझे पता नहीं, लेकिन बहुत ही बेकार किया और ये मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। यहाँ पर दोस्तों हम लोग टैप करके अभी भी गूगल में तो सर्च कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों एक और बात मैं आपको बता दूं, अगर हम लोग जाएंगे ऐप वॉल्ट में तब हम लोग यहाँ पे टैप करेंगे तो फिर से ब्राउजर खुल जाएगा। तो ये लोग पूरा पी के हैं सच में। एक और बात मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप ऐप वॉल्ट से यहाँ पे कुछ भी सर्च करेंगे तो ब्राउजर जो है क्रैश कर जाएगा कुछ इस तरह से। जी हाँ, आप देख सकते हैं। हालांकि दोस्तों हम लोग यहाँ पे स्वाइप अप करके सर्च करेंगे तो ब्राउजर क्रैश नहीं करेगा, लेकिन ऐप वॉल्ट से अगर हम लोग खोलते हैं तो ब्राउजर क्रैश कर जाता है। तो भाई उन्होंने ऐसा क्यों किया, एक तो इतना स्लो उन्होंने ब्राउजर कर दिया है, खोलने में दस घंटा लग जाता है। देखो मैं यहाँ पे ब्राउजर पे टैप करूंगा तो ये अभी खुलेगा, उसके बाद कंटेंट्स को लोड करेगा, अभी वाइट स्क्रीन है और इस तरह से कुछ चलेगा और अटक अटक के चलेगा। तो मैं कहूँगा भाई इसे सही करो, ब्राउज़र को अच्छा करो, पहले जैसा ब्राउज़र नहीं रह गया है और ये लोग सच में पी के हैं और ब्राउज़र में बग भी आ गई है।
क्योंकि दोस्तों ऐप वॉल्ट से सर्च करने में यह क्रैश कर जा रहा है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट हमें क्या मिलता है, तो notification bar widget problem solved. चलिए एक तो बग सॉल्व हुई, यह क्या है, तो अगर आप जाएंगे दोस्तों सिक्योरिटी ऐप में, मैंने आपको पिछले ही अपडेट में बताया था, सेटिंग में जाएंगे और show menu in notification shade कौन करेंगे, तो पहले यहाँ पे नोटिफिकेशन शेड नहीं आती थी। अब दोस्तों अगर आप जैसे ही सिक्योरिटी ऐप से निकलेंगे नोटिफिकेशन शेड आ जाएगी। उसी तरह से दोस्तों बहुत सारे लोगों ने रिपोर्ट किया था कि अगर मैं यूसी डाउनलोड से कुछ भी डाउनलोड करता हूँ तो यहाँ पे डाउनलोडिंग का ऑप्शन नहीं दिखाता है। दोस्तों नोटिफिकेशन बार में विजेट जो है दिखाती ही नहीं थी, तो इसे फिक्स कर दिया गया है। अब आपको पूरा का पूरा विजेट वगैरह सब कुछ शो करेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्या आया है, तो हम्म, और कुछ भी नहीं आया है, क्योंकि दोस्तों इतना कुछ ही आया है, 200 कुछ एमबी की अपडेट थी। तो अगर आपने अपडेट कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, और जिनको अपडेट नहीं मिली है उनको ये अगले हफ्ते अपडेट मिल जाएगी। और सबसे अच्छी बात यह है कि Redmi 3S और Redmi 4 में आपको यह जो अपडेट है स्प्लिट स्क्रीन में मिल जाती है। हालांकि Redmi 3S में आपको फ्राइडे को, अगले फ्राइडे को मिल जाएगी। दोस्तों मैं हूं शाहरुख और मुझे आज आप लोगों को बताना था कि इस अपडेट में क्या कुछ नया मिलता है। तो अगर आज की मेरी वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियोस पर लाइक एंड कमेंट कीजिए। Thank you.